Hello doston kaise ho aap? मैं Bhavna swagat karti hun aapka aapke YouTube channel student India पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं कि rachna ke aadhar par vakya ke bhed। क्या पढ़ेंगे? rachna ke aadhar par vakya ke bhed। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको rachna ke aadhar par vakya के सिर्फ भेद बताऊंगी और नेक्स्ट वीडियो के अंदर उनके एमसीक्यूज मतलब बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है। तो पहले तो हम ये जान लेते हैं rachna ke aadhar par vakya के भेद कितने होते हैं। वाक्य तो पढ़े ही होंगे, शब्दों के मेल को वाक्य कहते हैं। शब्दों का जब सार्थक समूह बनता है उन्हें ही हम वाक्य कहते हैं, ठीक है। तो वाक्य दो वाक्य वाक्य जो होते हैं उन्हें दो आधारों पर बांटा गया है, पहला अर्थ के आधार पर और दूसरा rachna ke aadhar पर। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद हैं जो कि मैं पढ़ा चुकी हूँ, और rachna ke aadhar par vakya के तीन भेद हैं जो मैं आपको अब पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो कौन कौन से होते हैं? तो rachna ke aadhar par vakya के कितने भेद हैं? rachna ke aadhar par, हम rachna ke aadhar par पढ़ेंगे, ठीक है। तो rachna ke aadhar par vakya के तीन भेद होते हैं। पहला होता है saral vakya, पहला है saral vakya, दूसरा है हमारा संयुक्त वाक्य, संयुक्त वाक्य, और तीसरा होता है हमारा, या फिर इसे हम मिश्रित वाक्य और मिश्र वाक्य दोनों बोलते हैं, ठीक है। तो पहले तीसरा होता है हमारा मिश्र या फिर मिश्रित वाक्य, ठीक है। तो ये तीन भेद होते हैं rachna ke aadhar par vakya के भेद। कौन कौन से? saral vakya, दूसरा है संयुक्त वाक्य और तीसरा है मिश्रित या फिर मिश्र वाक्य। तो जो इनका जो शब्द ही है उसी से पता चलता है इनके बारे में। तो पहला हमारा कौन सा? saral vakya। तो saral vakya आखिर क्या होते हैं? तो saral vakya वे वाक्य होते हैं जिनके अंदर बिल्कुल सिंपल और साधारण वाक्य आते हो। saral vakya को हम साधारण वाक्य बोल सकते हैं, जिसमें बिल्कुल सिंपल साधारण, बिल्कुल जो साधारण saral vakya होते हैं वे आते हो। साथ ही इसके अंदर विधेय और उद्देश्य भी हो, एक विधेय हो और एक ही उद्देश्य हो। अब ये बताओ कि उद्देश्य और विधेय क्या होते हैं, ये भी जानना जरूरी है। तो उद्देश्य और विधेय मैंने पढ़ा दिए, फिर मैं दोबारा बता रही हूँ आपको कि उद्देश्य और विधेय क्या होते हैं। तो दो हैं ये, उद्देश्य और विधेय। तो ये हमारे हर वाक्य के अंदर होता है, ऐसा नहीं है कि उद्देश्य और विधेय के बगैर कोई वाक्य ही नहीं है।
विधेय। ये दो होते हैं, उद्देश्य और विधेय। जो उद्देश्य होता है, तो उद्देश्य क्या होता है? तो जब उद्देश्य को हम वैसे इंग्लिश में सब्जेक्ट बोलते हैं, और सब्जेक्ट तो आपको पता होगा कर्ता, तो मतलब जो भी वाक्य आता है उसके अंदर जो पहला जो काम करने वाला होता है, अब जैसे कि मैं बोलती हूँ राम खेल रहा है, तो राम खेल रहा है, इस वाक्य के अंदर जो राम है वो उद्देश्य है। क्या है? वो उद्देश्य है। क्यों है वो उद्देश्य? क्योंकि जो राम है वो सब्जेक्ट है, कर्ता है, और कर्ता को ही हम उद्देश्य बोलते हैं। जो कार्य को करता है वो कर्ता कहलाता है, ये आपको पता है। और जो कर्ता होता है उसी को ही हम उद्देश्य बोलते हैं, क्योंकि उद्देश्य को इंग्लिश में हम सब्जेक्ट बोलते हैं, सब्जेक्ट को हम कर्ता भी बोल सक बोलते हैं। तो उद्देश्य हमारा क्या हो गया? कर्ता हुआ। तो उद्देश्य को हम क्या बोल सकते हैं? कर्ता के रूप में भी लिख सकते हैं कि उद्देश्य हमारा कर्ता है, और वाक्य में कर्ता की जरूरत होती है। और दूसरा होता है हमारा जिसे हम बोलते हैं विधेय। तो विधेय क्या होता है? तो जो वाक्य में हमारा जो उद्देश्य होता है, जब भी मैंने आपको उदाहरण लिया था कि राम खेल रहा है, तो इस वाक्य के अंदर राम क्या हुआ? कर्ता हुआ, हुआ मतलब उद्देश्य हुआ। और जो बाकी का लास्ट का जितना भी अक्सर जितना भी मतलब बचा सेंटेंस, वो जितना भी वाक्य बचा वो सारा हमारा विधेय कहलाएगा, जिसे इंग्लिश में प्रेडिकेट भी बोलते हैं। ठीक है, तो मतलब जैसे कोई एक वाक्य होता है राम हमारा जो उद्देश्य है, उसके बाद जो भी कुछ भी हमारा सेंटेंस वाक्य जो भी बचता है वो सब हमारा विधेय कहलाता है। ठीक है, तो जो वाक्यों में जिसमें एक ही उद्देश्य हो, मतलब एक ही कर्ता हो और एक ही विधेय हो, मतलब जो सेंटेंस है उसमें सिर्फ एक ही वाक्य हो, लास्ट का जो बचता है वो सिर्फ एक ही होना चाहिए। जैसे कि अब मैं लिख देती हूँ सीता पढ़ती है, ये दूसरा वाक्य है। तो इसके अंदर हमेशा एक ही उद्देश्य होना चाहिए और एक ही विधि होना चाहिए, इसके बाद और सेंटेंस नहीं आने चाहिए। जब जैसे अब जैसे वाक्य खत्म हो जाता है और उसके बाद और वाक्य आ जाती है, ऐसा नहीं आना चाहिए, वो हमारा सरल वाक्य नहीं कहलाएगा। ठीक है, तो जिसमें एक ही उद्देश्य होता है और एक ही विधि होता है तो वो हमारा क्या होता है? सरल वाक्य, मतलब साधारण वाक्य। ठीक है, तो साधारण वाक्य समझ गए होंगे आप। तो जो साधारण और सरल वाक्य तो हम समझ गए। अब नेक्स्ट है हमारा संयुक्त वाक्य। तो संयुक्त वाक्य क्या होता है? तो संयुक्त वाक्य वे वाक्य होती हैं जिनके अंदर संयुक्त, आप समझ ही रहे हो संयुक्त क्या होता है, किसी चीज को संयुक्त करना मतलब जोड़ना, किसी भी वाक्य को जोड़ना हमारा संयुक्त वाक्य कहलाता है। फॉर example मैंने यहाँ पे ले लेती हूँ, राम खेलता है और राम खेलता है और सीता पढ़ती है।
राम खेलता है और सीता पढ़ती है, इस वाक्य के अंदर हमें पता है ये उद्देश्य है, ये विधेय है। तो आप कह दोगे कि इसके अंदर और ये साथ में ये भी उद्देश्य है और वो विधेय है, तो आप कह दोगे ये सरल वाक्य है, पर नहीं है। मैंने आपको बताया इसमें एक ही उद्देश्य होना चाहिए और एक ही विधेय होना चाहिए। इसमें दो उद्देश्य हैं, दो क्या है हमारे उद्देश्य हैं, ये दोनों क्या हैं, राम और सीता हमारे उद्देश्य है, मतलब करता है, और जो बाकी का सेंटेंस खेलता है इसके साथ जुड़ा हुआ है, ये खेलता है और, और पढ़ती है, ये दोनों हमारा क्या है, विधेय है। इसमें दो उद्देश्य और दो विधेय है, मतलब ये हमारा सरल वाक्य है ही नहीं। और जो संयुक्त वाक्य होता है ये दो वाक्यों को जोड़ता है, और जोड़ता किसकी सहायता से है, एक योजक की सहायता से, समुच्चय बोधक अव्यय या फिर योजक की सहायता से वो उसे जोड़ देता है वाक्य को। ये जो और है ये दो वाक्यों को जोड़ रहा है, हमारे दो वाक्यों को संयुक्त करने में हमारी हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो और हमारा क्या है, एक योजक है जिसे हम बोल सकते हैं समुच्चय बोधक अव्यय। अब अव्यय क्या होते हैं, तो अव्यय तो पता ही होगा, अव्यय जिसका रूप परिवर्तन नहीं होता है, जिसका किसी भी प्रकार में रूप परिवर्तन नहीं होता है। अब जैसे अव्यय बहुत होते हैं, एवं, किंतु, परंतु, इसलिए, और। अब चाहे इसे आप जो वाक्य लिंग, वचन आदि के आधार पर बदलता नहीं है उसे हम अव्यय बोलते हैं। अब और है वो बदलेगा नहीं, तो ये हमारा क्या है, एक अव्यय है। तो जो वाक्य, जो वाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जुड़ा होता है, सॉरी, जो वाक्य किसी समुच्चय बोधक, दो वाक्य जो होते हैं, एक वाक्य और दूसरा वाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय के साथ जुड़ा होता है, साथ में साथ में इसमें कितने भी विधेय हो, चाहे कितने भी विधेय हो, कितने भी उद्देश्य हो, कोई टेंशन नहीं, वो हमारा संयुक्त वाक्य कहलाएगा, ठीक है। वो हमारा क्या कहलाएगा, संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य क्या होता है समझ में आ गया होगा कि जो वाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय के साथ जुड़ा होता है उसे हम संयुक्त वाक्य बोलते हैं। चाहे इसमें कितने विधेय आ जाए, कितने उद्देश्य आ जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इसमें एक उद्देश्य और एक उद्देश्य हो तो वह सरल वाक्य होगा। अगर इसके अंदर कोई भी वाक्य, कोई भी, कोई दो वाक्य हो या फिर तीन वाक्य हो, कोई टेंशन नहीं है, कोई भी वाक्य हो किसी समुच्चय बोधक अव्यय के साथ जुड़ा होता है उसे ही हम संयुक्त वाक्य कहते हैं। मतलब जुड़ना चाहिए किसी के साथ, ठीक है। तो ये मिश्रित वाक्य क्या होता है? अब हमने सरल वाक्य पढ़ लिया, संयुक्त पढ़ लिया, अब बारी है कि मिश्रित वाक्य क्या होता है। मिश्रित वाक्य, तो मिश्रित वाक्य कौन से वाक्य होते हैं? तो मिश्रित वाक्य जिस वाक्य में एक प्रधान उप-, उपवाक्य हो, साथ में उस पर दूसरा उस पर दूसरा निर्भर हो, दूसरा निर्भर उपवाक्य हो, उसी को हम क्या कहते हैं? मिश्रित वाक्य कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब जैसे कि यह वही छात्र है जिसने वृद्धा, वृद्धा को सड़क पार करवाई थी। तो मैंने एक वाक्य लिया है तो जिसमें कहा गया कि वह एक छात्र है जिसने वृद्धा लोगों को सड़क पार करवाई थी। ठीक है, तो इस वाक्य के अंदर यह एक वही छात्र है, यह वही छात्र है, ये अपने आप में प्रधान है। ये क्या है? अपने आप में प्रधान है, ये किसी पर डिपेंड नहीं है, किसी पर निर्भर नहीं है। तो अगर पहला वाक्य पढ़ो तो आपको लगेगा ये पूरा अपने आप में पूरा है, बट इस पर भी दूसरा वाक्य जो डिपेंड होता है, अब एक वाक्य तो है ही, साथ में दूसरा वाक्य भी दिया गया है कि जिसने, यह वही छात्र है जिसने वृद्धा लोगों को सड़क पार करवाई थी। अब देखो ये जो है ये प्रधान है, इसके बिना ये कार्य नहीं हो सकता था। अब देखो यह वही छात्र है, यहाँ लिख देती हूँ, यह वही छात्र है जिसने वृद्ध जिसने वृद्धा को सड़क पार करवाई थी। ठीक है, तो इस वाक्य में है कि वह यह वही छात्र है जिसने वृद्धा को सड़क पार, वृद्धा व्यक्ति, वृद्धा व्यक्ति को, वृद्धा व्यक्ति को सड़क पार करवाई थी। तो इस वाक्य के अंदर क्या कहा गया कि यह वही छात्र है जिसने वृद्ध व्यक्ति को सड़क पार करवाई थी। तो यह वही छात्र है, ये प्रधान है, क्योंकि इसके बिना ये दूसरा का जो दूसरा सेंटेंस है, जो दूसरा वाक्य है वो पूर्ण नहीं हो सकता था। ये तो बिल्कुल भी है, बिल्कुल इजी है, क्योंकि यह वही छात्र है जिसने वृद्धा वृद्धा व्यक्ति को सड़क पार करवाई थी। वृद्धा व्यक्ति को सड़क पार किसने करवाई थी? इस छात्र ने करवाई थी। अगर ये छात्र ना होता तो वृद्धा व्यक्ति को सड़क पार नहीं करवा करवा सकता। ठीक है, तो जो ये वाक्य हुआ ये तो किस पे, इस पे डिपेंड हुआ, इस वाक्य पर जो ये व्यक्ति है इस पे डिपेंड हुआ, ये जो जो सेंटेंस है इस किस पे, इस पे, और ये क्या है, एक प्रधान वाक्य है, क्योंकि इसके बिना तो ये कार्य हो नहीं सकता था। ठीक है, तो मिश्रित वाक्य वही होते हैं जिसमें एक प्रधान वाक्य हो और उस पर निर्भर आश्रित दूसरा वाक्य हो। हम्म, तो उसे ही हम क्या कहते हैं, मिश्रित वाक्य। ठीक है, तो हमने तीन वाक्य हमने पढ़ लिए हैं, जो तीन वाक्य हमारे रचना के आधार पर वाक्य के तीनों भेद हमने पढ़ लिए हैं, तीनों बहुत ही सिंपल और इजी हैं। तो पहला जो था हमारा सरल वाक्य, जिसे हम क्या बोल सकते थे, इसमें क्या होता है, सरल वाक्य को हम साधारण वाक्य बोलते हैं। क्या बोलते हैं? साधारण वाक्य भी बोल सकते हैं, साधारण वाक्य। और इसके अंदर क्या होता है कि एक ही तो उद्देश्य होता है, और क्या होता है इसके अंदर कि जो एक क्या होता है हमारा फर्स्ट उद्देश्य होता है, उद्देश्य, और जो दूसरा और एक ही इसमें क्या होता है, विधि। और जिस वाक्य में एक ही उद्देश्य हो और एक ही विधि हो उसे हम क्या कहते हैं, सरल वाक्य कहते हैं। और दूसरा है हमारा संयुक्त वाक्य। तो संयुक्त वाक्य में बताया था जिस जो वाक्य, जो कोई भी वाक्य है, जो वाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय द्वारा जुड़े होते हैं उन्हें हम संयुक्त वाक्य कहते हैं। समुच्चय बोधक अव्यय, जो वाक्य किसके द्वारा ज्वाइंट होते हैं, समुच्चय बोधक अव्यय। अब मैंने आपको उदाहरण बताया था कि जैसे कि ये क्या है, यहाँ राम खेल रहा है और ये सीता पढ़ रही है। ये जो दो वाक्य हैं ये अलग-अलग है, बिल्कुल अलग वाक्य हैं, हैं। अब इन्हें किससे, किसकी सहायता से जोड़ रहा है, इन्हें किसकी सहायता से जोड़ा जा रहा है, और की सहायता से। अब ये वाक्य जो है धीरे धीरे आपस में जुड़ रहे हैं और इसे जोड़ कौन रहा है, एक और। ये दो वाक्य बिल्कुल अलग थे, स्वतंत्र थे, और इन वाक्यों को जोड़कर एक बना दिया है किसने, और ने। और और क्या है, समुच्चय बोधक अव्यय है। और फिर ये क्या बन गए, दो वाक्य अलग अलग थे, पहले सरल वाक्य थे, राम खेल रहा है, सीता पढ़ती है, बिल्कुल अलग वाक्य थे थे। और इन्हें जोड़ने के, इन्हें किसने जोड़ा था, एक और ने जोड़ दिया, दोनों वाक्यों को संयुक्त बना दिया। सरल वाक्य को जो संयुक्त बना देता है वही हमारा क्या कहलाता है, संयुक्त वाक्य कहलाता है। ठीक है, तो समझ में आई तो उदाहरण। संयुक्त वाक्य किससे जुड़े होते हैं, ये फिर हम योजक ले सकते हैं इसे, या फिर समुच्चय बोधक अव्यय। योजक, समुच्चय बोधक अव्यय, क्योंकि ये क्या हमारा एक अव्यय है। ठीक है, समुच्चय बोधक अव्यय या फिर योजक द्वारा ये जुड़े होते हैं। ठीक है, तो मिश्रित वाक्य बताया था जिसमें एक क्या हो हमारा, एक प्रधान वाक्य हो, जो बिल्कुल जो मेन होता है प्रधान, इसे हम बोलते हैं प्रधान है हमारा, वो वो प्रधान वाक्य हो, और दूसरा उस पर आश्रित हो। और ये वाक्य जो मतलब एक हमारा प्रधान वाक्य हो और एक निर्भर, या फिर दूसरे वाक्य हमारा क्या हो, निर्भर हो, निर्भर वाक्य, प्रधान वाक्य और निर्भर वाक्य, जिसमें एक तो प्रधान वाक्य हो और एक उस पर निर्भर वाक्य हो। ये किसके ऊपर डिपेंड है, इस प्रधान वाक्य पर। ठीक है, तो ये तीन थे, सरल, संयुक्त और मिश्रित वाक्य, जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। ओके, आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। तो मैं अब आपको इनके कुछ क्वेश्चन देती हूँ, उसके थ्रू मैं आपको इनके बारे में बताऊँगी।
ठीक है, तो हमने तीन तो पढ़ लिए हैं, अब हम इसके क्वेश्चन पढ़ेंगे। तो प्रैक्टिस के थ्रू हम इसे समझेंगे अच्छी तरह से। तो देखो इसमें कहा है कि पहले जब मैंने उसे देखा तो वह मुस्कुराने लगी। जब मैंने उसे देखा तो वह मुस्कुराने लगी। वो मुस्कुराई कब? जब उसने उसे देखा था। तो देख, अब जब देखती नहीं, देखता नहीं तो वो मुस्कुराते नहीं। डिपेंड वो है, प्रधान ये है, तो आप समझ सकते हो जिसमें प्रधान वाक्य और उस पर निर्भर रहो दूसरा वाक्य, तो वो क्या कहलाता है? बताया था मैंने आपको, मिश्रित वाक्य। क्या कहलाएगा ये? ये वाक्य जो हमारा है ये मिश्रित वाक्य है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसान फसल उगाते हैं, बिल्कुल सिंपल है। किसान क्या है? उद्देश्य है, ये सब क्या है? विधेय है, और इसमें एक विधेय और एक उद्देश्य हो, वो सरल वाक्य है। छुट्टी के घंटे बजे और वह चला गया। छुट्टी की घंटे बजी, ये एक वाक्य, सॉरी ये एक वाक्य हो गया, और वह चला गया, ये एक वाक्य हो गया। इसे कौन जोड़ रहा है? और जोड़ रहा है जो कि समुच्चय बोधक अव्यय है, योजक है, ठीक है। तो ये तीन मैंने, पांच मैंने लिए थे प्रैक्टिस के लिए, उसमें से तीन जो, उसमें तीन जो वाक्य थे वो मैंने आपको बता दिए, और जो दो वाक्य बच गए, किसान देश की रखवाली करता है, मजदूर आया और काम करने लगा, ये दो वाक्य आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि ये कौन से वाक्य है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य या फिर मिश्र वाक्य, ठीक है। तो मैंने आपको रचना के आधार पर वाक्य के तीनों भेद समझा दिए हैं। I hope कि आपको ये समझ में आ गए होंगे। तो रचना के आधार पर तो हो गए, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर बताए थे और उनके एमसीक्यूज मैंने उससे अगली वीडियो के अंदर बताए थे बताए थे। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी हो तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भेज दूंगी, आप उसमें देख सकते हैं, ठीक है। तो अब मैंने जो रचना के आधार पर आपके तीनों भेद समझा दिए, इसके नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको इनके एमसीक्यूज मतलब बहुविकल्पीय प्रश्न करवाऊंगी, ठीक है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर करना। Thank you watching my video. तब तक के लिए आप हमेशा खुश हो। जय हिंद, जय भारत।